हेलो फ्रेंड्स, आज का टॉपिक है हमारा title tag. जो A to Z S series चल रही है उसमें हम हम पहुंच गए हैं टी पर। जिस किसी ने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया आज ही सब्सक्राइब करिए और हर एक वीडियो को जरूर देखिएगा ताकि आप कुछ भी मिस ना कर पाएँ। तो title tag क्या होता है, title tag कैसे बनाने चाहिए आपको और किस टाइप के होते हैं उसके बारे में डिटेल में डिस्कस करेंगे, तो बने रहिएगा इस वीडियो में एंड तक। Title tag होता है हमारा, किसी भी पेज को हम डिस्क्राइब करते हैं क्रॉलर के लिए, ठीक है ना। क्रॉलर को पता चल जाता है कि इस पेज में किसके बारे में लिखा जाएगा या लिखा हुआ है, ताकि यूज़र अगर उसके बारे में सर्च करता है तो उसको वो पेज सबसे पहले शो करे, ठीक है। और हमें ये भी ध्यान रखना चाहिए जो title tag की जो कैरेक्टर लिमिट है वो 50 टू 60 है। और बहुत बड़ा मिसकंसेप्शन ये है कि अगर मैं 70 कर कैरेक्टर कर दूंगा या 80 कर दूंगा तो क्या वो पेनलाइज हो जाएगी? वो पेनलाइज नहीं होती है। होता यह है कि Google उसको रीड नहीं करता, फिर डॉट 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 बन के आ जाता है, तो उसको लिखने का कोई बेनिफिट नहीं रहा, ठीक है। उसे पेनल्टी से या रैंकिंग से कोई लेना देना नहीं है, रैंकिंग वो तब भी करेगा। लेकिन ये है कि प्रॉपर आप स्ट्रक्चर फॉलो करते हो, प्रॉपर फॉर्मेट में आप लिखते हो तो Google उसको इंपॉर्टेंस थोड़ा ज़्यादा देता है। ये कारण है कि हम इस पर एग्री करते हैं कि हाँ, हमें 50 टू 60 कैरेक्टर ही कैरेक्टर का ही title लेना चाहिए। अब मान लेते हैं, आपने देखा होगा कि जब आप title बनाते हो बहुत सारी कंपनीज़ के ब्रांड नेम आते हैं ना, वो भी एक अच्छा तरीका होता है। जैसे कि हम अपनी बात करें, हम लिखते हैं मान लीजिए कि best digital marketing training in Ghaziabad dash Upendra Rana training. अब Upendra Rana Training हमारा ब्रांड नेम है, हमारा इंस्टीट्यूट का नाम है, तो वो ब्रांड कीवर्ड में काउंट होगा। इसलिए अगर मैं उस तरीके से बनाता हूँ तो बहुत अच्छा है। अब होता क्या है कि एक, एक पेज पे आप मल्टीपल कीवर्ड टारगेट करते हो ना, तीन चार कीवर्ड लगाते हो, लेकिन जब हम title बनाते हैं तो हमें प्राइमरी keywords निकालने होते हैं कि उस कौन से पेज पे कौन से आपकी प्राइमरी कीवर्ड है। तो दो कीवर्ड निकालिए, उन दो को आप प्लेस करिए अपने कंटेंट के में जब आप मेटा title लिखोगे। और हमेशा ये ध्यान रखना, जिस भी कीवर्ड को आपको रैंक कराना है उस कीवर्ड को सबसे पहले आप मेंशन करोगे अपने title में। अगर सिंगल है फिर तो कोई दिक्कत नहीं, आप मेंशन कर दिया और डैश लगा के अपने अपने ब्रांड नेम लिख दिया या कुछ भी आप एड ऑन करना चाहते हो वो आपने कर दिया। लेकिन अब मान लेते हैं कि आपके दो keywords हैं, मान लो कि मैं एक मैंने अपना पेज बनाया SEO training के बारे में, उसमें दो keywords मैंने लिए, एक लिया मैंने best SEO training institute in India, एक लिया मैंने best SEO institute training in गाज़ियाबाद, ठीक, इस तरीके से लिया मैंने। या best SEO course in India या best SEO training in Ghaziabad, इस तरीके से मैं कुछ भी ले रहा हूँ। तब मुझे क्या करना चाहिए, ऐसा नहीं होगा कि मैं एक बार पूरा बेस्ट SEO ट्रेनिंग लगवाऊँगा फिर वो पाइप लगा के मैंने दूसरा लिखा कोर्स वाला। होना ये चाहिए कि मुझे सिंपल एक लिखना चाहिए था best SEO training and courses in India. इससे क्या होता, मैं दूसरा वाला भी हो जाता टारगेट और पहला वाला भी टारगेट कीवर्ड उसमें आ जाता। या मुझे गाजियाबाद की लोकेशन डालना है तो फिर क्या करूँगा मैं, best SEO training and courses in Ghaziabad comma India. एक ये बेटर तरीका होता है। इससे क्या हुआ, हमने फालतू कीवर्ड स्टफ नहीं किए, हमने दो कीवर्ड एक साथ प्लेस कर दिया अपना title में। ये बहुत अच्छा तरीका होता है। और दूसरा एक ध्यान के रखना है आपको, जो हम बात करते हैं कि जो आपको हेडिंग टैग होता है, एच वन जो होता है, वो कभी भी आपका title से मैच नहीं करना चाहिए। रिलेवेंट हो सकता है लेकिन मैच नहीं करेगा, कभी भी मैच नहीं होना चाहिए। ऐसा नहीं कि जो आपने title में लिखा वही आप एच वन में लिख रहे हो तो दिक्कत है, क्योंकि ये एक रैंकिंग फैक्टर का पार्ट होता है, जिसकी हमने एक वीडियोज़ भी बना रखी है, तो आप देखिएगा उसको। इसी सीरीज़ में आपको वीडियो मिलेगी रैंकिंग फैक्टर के बारे में, उसको देखना तो आपको समझ में आ जाएगा कि क्या क्या फैक्टर्स होते हैं Google पे रैंकिंग लाने के। तो कभी भी आपका title से एच वन मैच नहीं करना चाहिए, रिलेवेंट होगा लेकिन एग्जैक्ट कभी नहीं होगा, ठीक। और आप प्रॉपर स्ट्रक्चर फॉलो करिए, वर्ड काउंट फॉलो करिए, कैरेक्टर काउंट फॉलो करिए और डिस्क्राइब ऐसे करिए जैसे कि एक लगे कि आप ह्यूमन प्लस क्रॉलर दोनों को आप ज़बरदस्ती स्टफ़ नहीं कर रहे हो। कीवर्ड स्टफिंग करने से भी फिर दिक्कत आ जाएगी हमारी रैंकिंग में, तो दोनों के लिए दिक्कत है ना। और देखो होता क्या है, आप स्टफ़ कर लोगे तो यूजर भी जितनी जल्दी क्लिक नहीं करेगा, वो भी देखा कि बार बार सेम keywords आ रहे हैं। माइंड सेट आज के यूजर का, जितना क्लीन उसको टेक्स्ट नज़र आए उतना वो क्लीन क्लिक करना पसंद करता है। इससे आपका CTR भी बढ़ेगा, ठीक है, क्योंकि जब यूज़र क्लिक करेगा तो, तो आपको CTR हाई होगा। आप मान लो रैंक तो ले आए आपने कुछ भी करके कीवर्ड स्टफिंग करके, लेकिन उसमें क्लिक ही नहीं आ रहा है, तो बेनिफिट क्या है आपका रैंक लाने का। तो तमाम जानकारी के लिए बने रहिए हमारे चैनल Upendra Rana Training पे। और इसके ऊपर हम प्रैक्टिकल वीडियोस भी बनाएंगे। कल एक कमेंट आया था कि सर आप प्रैक्टिकल वीडियोस बनाइए, तो हम ज़रूर बनाएंगे प्रैक्टिकल वीडियोस भी। अभी मैं थियोरेटिकली समझा रहा हूँ आपको, फिर हर एक टॉपिक के ऊपर मैं प्रैक्टिकल वीडियोस भी बनाऊंगा। तो बने रहिए हमारे चैनल Upendra Rana Training पे। धन्यवाद।